अस्लाम लेकूम प्यारे बच्चों आज हम पढ़ेंगे तितली इसलाम जमार दौम सबक नमबर वान अल्ला कुद्रत वाला है आज हम सबसे पहले इसकी कहानी पढ़ेंगे अल्ला हालिक है जिसका बतलब है वो सब कुछ बना सकता है आसमान पर जमक तिस्तारों से लेकर चूंटी तक उसी ने बनाई है अल्ला राजिक है जिसका मतलब है वो खाने पीने की तुमार चीजें बनाने पर कादिर है वो बड़ी सिवेल मचली से लेकर एक दिन के बचे तक सब को रिस्क देता है अल्ला मुहेमिन है जिसका मतलब है के वो हमारी हिफाज़त करता है एक ममूली प्रिंदे से लेकर ताकतवर हाथी तक सब की हिफाज़त करता है वो हम सब को गर्मी सर्दी और बिमारियों से भी बचाता है अल्ला बेहतरी मुहाफिज है मगर वो सिर्द उनकी मदद करता है जो अल्ला से मदद मांगते है अगर आप सोने से पहले सुरत अनास और सुरत अल्फर्द पढ़ लें तो अल्ला ताला सोत्रे में हर चीज़ से आपकी हिफाज़त करते है शितान हमें बिहकाना चाहता है आपको अल्ला से पना माहनी चाहिए कि वो आपको शितान से मिहफूज रखे इसमें बताया गया है कि अल्ला हमारा खालिक है जिसने सब कुछ बनाया है चमकते स्तालों से लेकर मुमूली चूंटी तक सब कुछ अल्ला ताला नहीं पैरा किया है यह सब कुछ बनाने वाला सिर्फ एक ही है और वो है अल्ला ताला अल्ला राजिक है वो हम सब को रिस्क देता है चोटी से चोटी चीज़ को भी अल्ला रिस्क देता है पत्थर के अंदर भी कीडा हो तो अल्ला उसे भी रिस्क देता है और बड़ी सी वेल मचली अगर समुंदर में हो तो अल्ला उसे भी रिस्क देता है अल्ला मुहेमिन है जिसका मतलब है वो हमारी फादत करता है यानि जब हम मुश्किल में होते हैं तो हम हमारी इफादत कौन करता है अल्ला तला करता है और हम सिर्फ उसी से ही मदद मांगते हैं क्योंकि मुश्चोटे से मुमूली से प्रिंदे से लेकर बड़ी से बड़ी चीज़ की इफादत करता है वो सर्दी हो या गर्मी सब को बिमारियों से बचा कर रखता है अल्ला तला हमारा बेहतिन मुखाद है वो हम सब की हिफादत करने वाला है अगर हमें मदद मांगनी चाहिए तो सिर्फ अल्ला तला से मांगनी चाहिए अल्ला तला के लावा हमें किसी से मदद नहीं मागनी चाहिए क्योंकि अला ताला ही सिर्फ हमारी मदद करने वाले है अगर हम सोते हैं तो सोने से पहले हमें सुरत फलत और सुरत अन्नास पढ़कर सोना चाहिए क्योंकि अगर हम ये पढ़कर सोएंगे तो इसमे लाताला हमारी इफादत करेंगे शितान हमें बहकाना चाहता है क्योंके वो चाहता है कि हम अल्ला की अबादत ना करें हम कही ओर चले जाएं किसी ओर की अबादत करें इसलिए हमें चाहिए कि हम शितान के बहकावे में ना आएं सिर्फ और सिर्फ अल्ला ताला की इबादत करें और अल्ला ताला से ही मदद मांगें क्योंकि अल्ला हमें रिज़क भी देता है और अल्ला हमारी मदद भी करता है और हमारी हिफाज़त भी करता है इस ये प्यारे बच्चो आज हमने इसकी कहानी पड़ी है अल्ला कुदत वाला है कल हम इसकी रीडिंग करेंगे थ्री टाइम